अस्सलाम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज बना रहे हैं बहुत ही आसान लेकिन बहुत ही मज़ेदार akkha masoor ki dal की recipe. गर्मियों का टाइम है, झटपट कुछ ऐसा बन जाए जो मज़ेदार भी हो और हेल्दी भी हो, तो यही वो recipe है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आसान सी मज़ेदार सी recipe. पसंद आए तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर अपना फीडबैक दीजिएगा। चैनल पर अगर नए पहली बार विज़िट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे मैंने ये अक्खा मसूर ली है, साबुत मसूर जो होती है, ये 200 ग्राम के करीब है और इसको मैंने आधे घंटे के लिए भिगो दिया था। तो इसको प्रेशर कुक करेंगे। तो सबसे पहले इसके लिए तड़का बनाएंगे। तो प्रेशर कुकर में मैं डाल रही हूँ यहाँ पे 2 टेबलस्पून देसी घी। देसी घी में दालें बहुत मज़ेदार लगती हैं, आप चाहें तो तेल भी यूज़ कर सकते हैं। घी जब गर्म हो गया तो इसमें मैंने डाल दिया है 2 तेज़पात, 1 टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा और 1 काली इलायची। इसको जो है 30 सेकेंड्स के लिए थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं ताकि इसकी खुशबू अच्छे से आ जाए। अब इसमें डाल रही हूँ मैं प्याज। ये मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज को बारीक स्लाइस कर लिया है। प्याज को हमने हल्का सुनहरा करने के लिए भून लेना है, तो इसको फ्राई कर लेंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पे। प्याज हल्की सुनहरी हो चुकी है। अब इसके अंदर हम डालेंगे लहसुन अदरक। मैं यहाँ पे फ्रेश लहसुन अदरक यूज़ कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे 1 इंच का टुकड़ा लिया था अदरक का और 2 से 3 जवे लिए थे मैंने लहसुन के। इसको मैंने बारीक जो है चॉप कर लिया है, वो फ्रेशली कूट के मैंने इसमें डाला है। इससे फ्लेवर बहुत अच्छे आते हैं। लहसुन अदरक को प्याज के साथ जो है मज़ीद 30 सेकंड्स के लिए फ्राई कर लेंगे। लहसुन अदरक फ्राई हो गया है तो अब इसके अंदर हम डालेंगे एक टमाटर। तो मीडियम साइज़ का टमाटर लिया था, इसको मैंने स्लाइस कर लिया है। स्लाइस करके टमाटर डालने से ये जल्दी गल जाते हैं। अब डालेंगे इसमें थोड़ा सा नमक ताकि टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाए, और नमक डाल के टमाटरों को अच्छे से मुलायम होने तक, इसको गलने तक इसको पका लेते हैं। फ्लेम को मैंने अभी तक मीडियम पे ही रखा है। ये देखिए टमाटर बहुत अच्छे से गल चुके हैं, सॉफ्ट हो चुके हैं। तो इसमें अब डालेंगे थोड़े से सूखे मसाले। 1 टीस्पून डाला है मैंने इसमें धनिया पाउडर, 1 टीस्पून डाला है लाल मिर्च का पाउडर। मिर्च जो है आपने टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। और साथ में आधा चम्मच मैंने इसमें हल्दी पाउडर डाल दिया कलर के लिए। थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ ताकि सूखे मसाले जले नहीं, और फ्लेम को मैंने लो कर दिया था मसाले डालने से पहले। अब हल्की आंच पे मसालों को प्याज टमाटर के साथ अच्छे से फ्राई कर लेते हैं, अच्छे से भून लेते हैं। इतना भून लेंगे कि इसका जो है घी थोड़ा सेपरेट हो जाए। कि देखिए मसाला बहुत अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें डालेंगे हरी मिर्च और पुदीना। यहाँ पे मैंने 3 हरी मिर्चों को काट के इसमें डाल दिया है और पुदीना डाला है मैंने इसमें, पुदीने की डंडियाँ निकाल दी हैं, पत्तियों को मैंने काटा नहीं है, साबुत पुदीना मैंने इसमें पत्ते डाल दिए हैं। पुदीना जो है अक्खा मसूर में बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है, तो अगर आपके पास ये है तो आप ये ज़रूर डालिएगा। अब डाल देंगे साथ में इसमें जो दाल हमने भिगो के रखी है, आधे घंटे से भीगी हुई दाल, और दाल को हमने जो है मसाले में अच्छे से भून लेना है। तो फ्लेम को मैंने वापस मीडियम कर दिया है और दाल को जो है मैं 2 से 3 मिनट मसाले के साथ पहले अच्छे से भून लूँगी पानी डालने से पहले।
ये देखिए, दाल जो है बहुत अच्छे से भुन चुकी है और अब इसमें मैं डाल रही हूँ पानी। तो जितनी भी आपने दाल ली है, भीगने के बाद वो जितनी भी कप में दाल बनती है उसका डबल आपने इसमें पानी डालना है, क्योंकि हमने दाल को गलाना भी है। ये दाल को गलने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है बनिस्बत ना सादी मसूर के जो कटी हुई दाल होती है, ये साबुत दाल है। तो इसमें मैंने डबल पानी डाल दिया है इसके जितना भी ये कप का था पानी। और पानी डालने के बाद इसमें मैंने नमक चख लिया है, तो नमक डाला है मैंने इसमें टेस्ट के हिसाब से, आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें नमक डाल दें। नमक को अच्छे से मिक्स कर लिया है, चख भी लिया है, नमक मुझे ठीक लग रहा है। तो अब इसका मैं लिड लगा रही हूँ और हाई फ्लेम पे एक विसल आने पे मैं इसकी फ्लेम को कर दूँगी लो, और लो फ्लेम पे मैं इसको तकरीबन 15 से 20 मिनट इसको हल्की आंच पे पकने दूँगी। उसके बाद गैस बंद करके मैंने इसका प्रेशर ख़ुद ही रिलीज़ होने दिया था। तो दाल जो है कम्प्लीटली डन हो चुकी है। मैंने इसको चेक किया तो अच्छे से ही गल चुकी है दाल। दाल अभी शुरू में पतली लग रही है क्योंकि हमने ये चावल के साथ सर्व करनी है तो पतली ही दाल अच्छी लगती है, और ठंडी होने पे दाल और ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। तो मज़ीद इसको ज़्यादा ना पकाइएगा वरना बाद में ठंडी होकर दाल ये बहुत गाढ़ी लगने लगती है। तो इसमें फ्लेवर के लिए मैंने डाल दिया है हरा धनिया, और हरा धनिया डाल के इसको जो है हल्के हाथ से मैंने मिक्स कर दिया है। तो दाल तो तैयार है, मगर इसको फाइनल एक इसका टच देने के लिए इसके लिए हल्का सा तड़का बनाएंगे। तो तड़का बनाने के लिए मैंने पैन में डाला है यहाँ पे वन टेबल स्पून के करीब देसी घी, और घी जब थोड़ा सा गर्म हो गया तो इसमें डाल दिया है लहसुन। मैंने दो जवे लिए थे लहसुन के, इसको बारीक मैंने स्लाइस करके डाला है और हल्का सुनहरा जब ये हो गया तो मैंने गैस को बंद कर दिया और इसमें थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी है कलर के लिए और हल्का सा फ्लेवर के लिए। तो मिर्च को जो है जल्दी से घी में मिक्स करके और इसको मैंने फ़ौरन जो है दाल के ऊपर पोर कर दिया है। तड़का डालते ही कुकर का ढक्कन आप ज़रूर ढक दीजिएगा ताकि इसकी सारी खुशबू जो है ना दाल के अंदर जो है रच बस जाए। और ये देखिए बेहतरीन सी अक्खा मसूर बनके तैयार हो चुकी है। जैसे कि आपने देखा बहुत आसान है इसे बनाना और बहुत ही मज़ेदार ये इस रेसिपी से बनके तैयार होती है। और वाइट राइस के साथ मैंने इसको सर्व किया था जो इसके साथ परफेक्ट कॉम्बिनेशन है। तो आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिए, गर्मियाँ हैं, बहुत जल्दी बनेगी और बहुत ही मज़ेदार और हेल्दी रेसिपी बन के तैयार होगी। तो अगर आपको मेरी वीडियो रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार विज़िट कर रहे हैं या पहले भी विज़िट कर चुके हैं और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और zaika mazedaar को ज़रूर सपोर्ट कीजिए। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। मिलते हैं एक और मज़ेदार सी नेक्स्ट video में। टिल then बनाते रहिए zaika mazedaar.